गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में हम साइंस का लेसन फ़र्स्ट के question six to ten solve करेंगे। इससे के पहले वीडियो में हम one to five question answer solve कर चुके हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। निम्न रासायनिक समीकरणों को संतुलित कीजिए। इन समीकरणों को, इक्वेशन को हमें बैलेंस करना है। तो हम पहले भी देख चुके हैं, समीकरण बैलेंस करने के रूल्स होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं H N O three plus calcium hydroxide calcium nitrate plus water. तो सोल्व करने का तरीका हम देखते हैं इसमें। H N O three plus calcium hydroxide C A N O three calcium nitrate plus water. इसमें हम देखते हैं लेफ़्ट हैंड साइड हाइड्रोजन कितने हैं? वन और टू। कितने पहले? वन और टू। नाइट्रेट वन है, कैल्शियम वन है, ऑक्सीजन कितना है? टू है। क्योंकि ये ऑक्सीजन इस नाइट्रेट में काउंट हो चुका है, इसलिए दोबारा उसको काउंट नहीं करते हैं। इस बार राइट हैंड साइड हम देखते हैं, हाइड्रोजन टू है, एनओ थ्री टू है, कैल्शियम वन है, ऑक्सीजन वन है। इसको बैलेंस करने के सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे एनओ थ्री कितने हैं। सबसे बड़ा ग्रुप एनओ थ्री है तो एनओ थ्री हम लेंगे। एनओ थ्री कितने यहाँ पे टू है तो इधर भी हम क्या करते हैं, टू से मल्टीप्लाई करते हैं और इसको एनओ थ्री को बैलेंस करते हैं। जैसे हम यहाँ टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो हाइड्रोजन भी टू से मल्टीप्लाई हो गया, तो हाइड्रोजन के टोटल नंबर इस तरफ कितने हो गए, टू प्लस टू कितने हो गए, फोर। टू प्लस टू कितने हो गए, फोर। यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं, टू हैं। यहाँ पे भी हाइड्रोजन कितना चाहिए, फोर चाहिए, इसलिए हम टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। यहाँ पे हाइड्रोजन हो गए फोर, मतलब यहाँ पे हाइड्रोजन के आगे हम लगाते हैं टू। जैसे हमने हाइड्रोजन के आगे टू लगाया, हाइड्रोजन बैलेंस हो गया। हाइड्रोजन के आगे टू लगाते हैं, ऑक्सीजन कितना हो गया, टू। कितना हो गया, टू। तो ऑक्सीजन टू हो तो यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है, टू, पहले से बैलेंस है। कैल्शियम पहले से ही वन है, तो इस प्रकार से रिएक्शन हमारी क्या हो गई, बैलेंस। नेक्स्ट हम देखते हैं N A O H plus S two S O four, sodium hydroxide plus S two S O four, sodium sulphate plus water. Left hand side हम देखते हैं एन ए कितना है, वन, ओ कितना है, वन। ये वाला ओ इस सल्फेट में काउंट होगा, इसलिए अलग से हम काउंट नहीं करेंगे। हाइड्रोजन कितना है, वन प्लस टू कितना हुआ, तो टोटल थ्री। और सल्फेट कितना है, एस ओ फोर कितना है, वन। इसी प्रकार से हम इस तरफ देखें तो यहाँ पे एन ए कितना है, टू, ऑक्सीजन कितना है, वन, हाइड्रोजन कितना है, टू, और एस ओ फोर कितना है, वन। तो यहाँ पर सबसे पहले एस ओ फोर देखते हैं तो बैलेंस है, दूसरा लेते हैं हम एन ए जो कि अनबैलेंस है। एन ए यहाँ पर दो हैं, यहाँ पर एक है, तो यहाँ दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं।
जैसे हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं एन ए को एन ए एच को तो यहाँ पे ऑक्सीजन कितने हो गए? दो। और ये वाले हाइड्रोजन कितने हो गए? टू। तो टू प्लस टू फोर। यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं? टू। इस हाइड्रोजन को हमने फोर करना है, टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ये हो गया फोर। जैसे हम यहाँ पे टू लगाते हैं, टू लगाते हैं, ऑक्सीजन कितना हो गया? टू। तो रिएक्शन हमारी फ़र्स्ट एन ए बैलेंस है, ऑक्सीजन बैलेंस है, हाइड्रोजन बैलेंस है, सल्फेट भी बैलेंस है। हमारी इक्वेशन क्या हो गई? बैलेंस। नेक्स्ट है बेरियम क्लोराइड प्लस सल्फ्रिक अम्ल, barium sulphate plus H C L. यहाँ बेरियम कितना है? वन। ये लेफ़्ट हैंड साइड और ये राइट हैंड साइड। क्लोरीन कितना है? Two, hydrogen two, sulphate one. Right hand side देखते हैं हम, barium one, chlorine one, hydrogen one, sulphate one. इस बार हम देखते हैं यहाँ पर पहला एलिमेंट बैलेंस है, दूसरा पहला एलिमेंट जिसमें बैलेंस है, सेकंड है सी एल टू, यहाँ पर टू है, यहाँ पर वन है, तो यहाँ टू से हम मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो सी एल तो टू हो गया, लेकिन हाइड्रोजन में कितना हो गया? टू। यहाँ पर ऑलरेडी हाइड्रोजन कितना है? टू, और सल्फेट दोनों तरफ़ कितना है? वन वन। तो हमारी इक्वेशन बैलेंस हो गई है। ये भी बैलेंस, चारों हमारे एलिमेंट इक्वल हैं, तो हमारी इक्वेशन बैलेंस। नेक्स्ट है question number seven. Question number seven देखते हैं हम। निम्न अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए। मतलब पहले तो इन समीकरण को हमें क्या चेंज करना है, इनके फार्मूले लिखने हैं यहाँ पर, और उसके बाद में इसको हमें बैलेंस करना है। तो इसके लिए हम देखते हैं, पहले रिएक्शन है calcium hydroxide plus carbon dioxide, calcium carbonate plus जल। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का फार्मूला होता है सी ए ओ एच की twice, C O two, C A C O three, S two O. तो देखते हैं रिएक्शन को। Calcium hydroxide plus C O two, calcium carbonate plus H two O. आप कोशिश करो इसको खुद सोल्व करने की, वैसे इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे कैल्शियम इस तरफ वन है, यहाँ पे वन है, यहाँ पर सी ओ टू, सी एक है, सी भी एक है, ऑक्सीजन यहाँ पे दो और दो चार, चार है, इधर कितने हैं? तीन और एक चार। हाइड्रोजन यहाँ पे कितने हैं? दो, और हाइड्रोजन यहाँ पे कितने हैं? दो। तो ये क्वेश्चन पहले से क्या है? बैलेंस्ड है। नेक्स्ट रिएक्शन है इसकी zinc plus silver nitrate A G, zinc nitrate plus A G. इसमें देखते हैं हम zinc plus silver nitrate, zinc nitrate plus A G. इसमें देखा जेड एन दोनों तरफ कितना है? वन वन है।
नाइट्रेट ग्रुप है, इधर टू है, इधर वन है तो यहाँ पर हम टू लगा देते हैं। ना कि हम यहाँ पे टू नहीं लगा सकते, हम इसके सामने ही लगाएँगे। ठीक है? तो यहाँ पे टू लगाते हैं ए जी कितना हो गया? टू। ए जी कितना हो गया? टू। ए जी टू हो तो यहाँ पे हम टू लगा देंगे तो ए जी भी कितना हो गया? बैलेंस। तो जिंक वन है, यहाँ पे भी जिंक वन है। ए जी यहाँ पे टू है तो यहाँ ए जी टू है। यहाँ पे एन ओ थ्री टू है तो एन ओ थ्री यहाँ पर टू है। तो हमारी क्वेश्चन क्या हो गई? बैलेंस। इसी प्रकार की नेक्स्ट इक्वेशन है aluminium plus copper chloride, aluminium chloride plus copper. तो यहाँ पे एल्यूमिनियम वन है, इधर भी एल्यूमिनियम वन है। यहाँ पे क्लोरीन कितने हैं? टू, यहाँ पे कितने हैं? थ्री। तो इसको हमें ऐसे संख्या से मल्टीप्लाई करते हैं कि दोनों की संख्या सेम आ जाए। तो दोनों तो हमें कितना चाहिए? सिक्स सिक्स चाहिएगा। तो हम यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई कर दें और यहाँ पर करते हैं टू से। जैसे हमने यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई किया तो कॉपर कितना हो गया? थ्री। तो कॉपर क्या लगा देते हैं हम? थ्री। और यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई हमने टू से किया तो एल्यूमिनियम कितना हो गया? टू। और हम लगा देते हैं यहाँ पर टू। एल्यूमिनियम क्या हमने लगाया? टू। तो अब एल्यूमिनियम कितने हैं? टू। यहाँ पे एल्यूमिनियम कितने हैं? टू। कॉपर यहाँ पे थ्री, यहाँ पर भी copper three. Chlorine two three जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स। तो हमारी इक्वेशन कैसे हो गई? बैलेंस। अब नेक्स्ट इक्वेशन इसमें नेक्स्ट है barium chloride plus potassium sulphate, barium sulphate plus potassium chloride. इस अभिक्रिया को हम देखते हैं। B A C L two plus K two S O four, B S O four plus K C L. हम देखा यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड, ये राइट हैंड साइड। यहाँ पे बी ए कितना है? वन, सी एल कितना है? टू, के कितना है? टू और एस ओ फोर कितना है? वन। यहाँ पर बी ए कितना है? वन, सी एल कितना है? वन, के कितना है? वन। हम यहाँ पे सी एल को मल्टीप्लाई करते हैं टू से, तो टू यहाँ पे लगाते हैं, के भी कितना हो गया? टू और सी एल भी कितना हो गया? टू। एस ओ फोर दोनों तरफ कितना है? वन वन। तो इक्वेशन हमारी बैलेंस हो गई है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन एट। क्वेश्चन एट में देखते हैं, निम्न अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए एवं प्रत्येक अभिक्रिया का प्रकार बताइए। हमें अभिक्रिया का प्रकार भी बताना है कि अभिक्रिया किस प्रकार की है। तो potassium bromide, barium iodide, potassium iodide और बेरियम ब्रोमाइड। तो इसमें देखो बेटा, हमें इसमें एक फार्मूला लगता है ए बी सी डी। ये ए मानो, ये बी मानो, ये सी मानो, ये डी मानो, ठीक है। तो इसमें आगे क्या हो रहा है, जो ए है उसके साथ क्या आ गया? डी, और बी के साथ क्या आ गया? सी। ए डी बी सी, मतलब ए के साथ डी का आया और बी के साथ सी का आया। मतलब इसके अंदर विकारक थे, उन्होंने अपने आयनों का क्या कर लिया? आदान प्रदान कर लिया, आयनों को एक्सचेंज कर लिया। तो ऐसी इक्वेशन, इक्वेशन जिसके अंदर आयनों का एक्सचेंज होता है उसको बोलते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया। क्या बोलते हैं? द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो ये अभिक्रिया कौन सी है? अभिक्रिया है द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो इसको देखते हैं, बैलेंस करने के लिए इसको देखते हैं।
K B R plus B A I two K I B A B R two. ये इक्वेशन सेम ऊपर वाले इक्वेशन के समान ही है, इसमें हमें कुछ नहीं करना, केवल जहाँ पे बी के कितना है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर भी कितना है वन, यहाँ पे आई कितना है वन, यहाँ पे कितना है टू, तो यहाँ पे टू लगा देते हैं, तो आई कितना हो गया टू हो गया, लेकिन साथ में के भी कितना हो गया, पोटेशियम कितना टू, तो इसको बैलेंस के लिए यहाँ पर हम पोटेशियम के सामने टू लगाते हैं। जैसे पोटेशियम के सामने टू लगाया तो बी आर भी कितना हो गया टू, और बी ए कितना है बेरियम वन वन, तो इक्वेशन हमारी क्या हो गई बैलेंस। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन आपका zinc carbonate zinc oxide plus C O two, इस रिएक्शन में हम क्या देखते हैं, क्या ये रिएक्शन बैलेंस है? रिएक्शन तो ऑलरेडी बैलेंस है क्योंकि जिंक वन है वन है, ऑक्सीजन कितने हैं थ्री, तो टू और वन थ्री, कार्बन कितना है वन, यहाँ पे कार्बन कितना है वन, तो रिएक्शन तो पहले से ही बैलेंस है, लेकिन रिएक्शन कौन सी है, इसमें एक अभिकारक है, ये दो या दो से अधिक प्रोडक्ट में टूट रहा है ना, तो इसलिए कौन सी होगी ये वियोजन अभिक्रिया, कौन सी होगी ये वियोजन अभिक्रिया। अभिकारक दो या दो से अधिक उत्पाद में टूटता है तो उस अभिक्रिया को बोलते हैं वियोजन अभिक्रिया। नेक्स्ट आपका S two plus C L two H C L, इसमें मैं हाइड्रोजन यहाँ पे कितने हैं दो, यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं वन, यहाँ पे टू लगा दें हम तो हाइड्रोजन कितने हो गए टू, और क्लोरीन भी कितने हो गए टू, यहाँ पे क्लोरीन ऑलरेडी टू है, तो दोनों इक्वेशन हमारी बैलेंस होगी। इसमें दो अभिकारक मिलकर कर एकल उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं, तो ये अभिक्रिया कौन सी होती है संयोजन अभिक्रिया। जुड़ रहे हैं ना दोनों रिएक्शंस, दोनों रिएक्शन के अभिकारक आपस में जुड़ रहे हैं, इसलिए कौन सी होगी संयोजन अभिक्रिया। तो अभिक्रिया कौन सी है संयोजन अभिक्रिया। ये ऊपर वाली उसी विपरीत है, इसमें एक से दो बन रहे हैं या दो से एक बन रहे हैं, तो ये आपस में एक दूसरे की विपरीत अभिक्रिया, ये है वियोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया में दो अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद बना रहे हैं, जबकि वियोजन अभिक्रिया के अंदर एक अभिकारक से दो या दो से अधिक उत्पाद बन रहे हैं, तो एक दूसरे की संयोजन अभिक्रिया वियोजन अभिक्रिया एक दूसरे की विपरीत अभिक्रियाएं कहलाती हैं। नेक्स्ट है हमारा magnesium plus H C L. Magnesium होता है एच सी एल से रिएक्शन करेगा तो magnesium chloride plus hydrogen gas देता है। तो यहाँ पे हमें सेम दिखाई में दिखाई दे रहा है कि मैग्नीशियम एक है दोनों तरफ, हाँ, यहाँ पे सी एल टू कितने टू है, यहाँ पे सी एल एच टू कितने हैं टू, तो यहाँ पे हम टू लगा देते हैं, तो हाइड्रोजन भी कितने हो गए दो और सी एल भी कितने हो गए दो, तो हमारी इक्वेशन बैलेंस हो गई। और अभिक्रिया किस प्रकार की हो गई, मतलब इसमें हाइड्रोजन को मैग्नीशियम ने रिप्लेस कर दिया है, तो यह अभिक्रिया कौन सी होगी विस्थापन अभिक्रिया। इसमें हाइड्रोजन को मैग्नीशियम ने प्रतिस्थापित कर दिया है, तो यह अभिक्रिया कौन सी होगी विस्थापन अभिक्रिया। विस्थापन अभिक्रिया वह अभिक्रिया होती है जिसके अंदर अधिक क्रियाशील धातु कम क्रियाशील धातु को उसके विलयन से विस्थापित कर देता है, तो अभिक्रिया कौन सी होगी विस्थापन अभिक्रिया। अब नेक्स्ट देखते हैं उष्मा नेक्स्ट रिएक्शन है उष्मा क्षेपी एवं ऊष्मा शोषी अभिक्रिया का क्या अर्थ है, उदाहरण दीजिए। ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया और ऊष्मा शोषी अभिक्रिया दोनों एक दूसरे के विपरीत अभिक्रियाएं होती हैं, दोनों, तो ये अभिक्रिया दोनों एक दूसरे के विपरीत होती हैं। और नेक्स्ट है श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन पे हम इसी के अंदर देख लेंगे। और वियोजन अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया से विपरीत क्यों कहा जाता है, इन अभिक्रियाओं के लिए समीकरण लिखिए। ये क्वेश्चन हम जस्ट इसमें ऊपर हमने देखा है, है ना। वियोजन अभिक्रिया और संयोजन अभिक्रिया का एग्जाम्पल देखा था हमने यहाँ पर। ये कौन सा है, ये एग्जाम्पल है वियोजन अभिक्रिया, और ये कौन सा है संयोजन अभिक्रिया। तो एग्जाम्पल हमने देखा था और बताया था मैंने आपको कि वियोजन अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया के बिल्कुल विपरीत होती है। अब हम ये दोनों क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम करते हैं। तो देखते हैं इसमें ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया और ऊष्मा शोषी अभिक्रिया। ऊष्मा दोनों में ऊष्मा का यहाँ पर अर्थ है प्रकाश, ताप या ऊर्जा के रूप में। क्षेपी मतलब बाहर निकलना। तो जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है, ऊष्मा बाहर निकलती है, चाहे वो प्रकाश के रूप में हो, चाहे ताप के रूप में, चाहे ऊर्जा के रूप में हो, उसको ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। फिर से देखते हैं हम एक बार, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया है वो दो वर्ड ऊष्मा और क्षेपी से मिलकर बनी हुई है। ऊष्मा का मतलब यहाँ पर प्रकाश, ताप, ऊर्जा किसी भी रूप में हो सकता है। क्षेपी मतलब बाहर निकलना। तो जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है उन अभिक्रियाओं को बोलते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। इसका एग्जाम्पल हम देखते हैं आगे। तो इस एग्जाम्पल में हम देखते हैं glucose plus oxygen, C six H twelve O six, ये ग्लूकोज का फार्मूला होता है बेटा, ये ऑक्सीजन है। जब हमारा ग्लूकोज को ऑक्सीजन से रिएक्शन करती है तो क्या बनता है, C O two plus H two O plus ऊर्जा। ये है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का एक उदाहरण है। ये साथ ही साथ उदाहरण है श्वसन का भी। कैसे, देखो जब हमारे बॉडी के अंदर जो ग्लूकोज होती है ना, हमारी बॉडी के अंदर जो सेल्स होती है उसके अंदर ग्लूकोज स्टोर होती है। जब ऑक्सीजन हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन इस ग्लूकोज के साथ रिएक्शन करती है और उस ऊर्जा प्रदान करती है। ऊर्जा प्रदान करती है इसलिए क्या होगी, श्वसन भी क्या होगी, ऊर्जा प्रदान करती है, इसलिए श्वसन भी क्या होगी, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, क्योंकि इसमें उत्पाद के साथ साथ ऊर्जा का उत्पन्न उत्पादन हो रहा है, तो श्वसन भी क्या होगी, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है। इसके हम अलावा हम कह सकते हैं जो कोई भी कार्बनिक पदार्थ है, जब ये वायु की पदार्थ वायु की उपस्थिति में जलता है, मान लो कार्बन वायु की उपस्थिति में जलता है तो क्या बनाता है, सी ओ टू प्लस ऊष्मा, तो ये भी क्या होगी, एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण हो गया है। अब हम देखते हैं आगे, श्वसन अभिक्रिया के दौरान जब ऑक्सीजन हमारे शरीर की कोशिकाओं में उपस्थित ग्लूकोज से रिएक्शन करती है तो सी ओ टू एच टू उस साथ में ऊर्जा उत्पन्न होती है, और ऐसी अभिक्रिया जिसमें उत्पाद के साथ साथ ऊर्जा भी उत्पन्न होती है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है। इसलिए श्वसन भी एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, ठीक है, क्योंकि श्वसन के अंदर क्या होता है, हमारे शरीर के अंदर जो ग्लूकोज होता है उससे ऑक्सीजन रिएक्शन करती है और क्या बनाती है, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और ऊर्जा।
बेटा जब हम सांस लेते हैं तो आपके सांस लेते हैं, जब आप सांस छोड़ते हैं ऑक्सीजन हमारे शरीर के अंदर चली गई। जब वापस हम सांस छोड़ते हैं तो अपने नाक के आगे हाथ लगाओ, कुछ समय पश्चात आपको अपने हथेली में गर्माहट महसूस होगी और थोड़ी सी नमी भी महसूस होगी। ये नमी किस में आती है? जल के रूप में निकलती है और जो गर्माहट होती है वो ऊर्जा के रूप में हमारे शरीर से निकलती है। साथ ही साथ में कुछ ऊर्जा का उपयोग हमारे शरीर की क्रियाओं को करने के लिए काम में लिया जाता है और हमारे शरीर का तापमान बनाए रखते हैं। ये सब इसी प्रोसेस के द्वारा होता है। अब लास्ट हमारे इस टॉपिक में उष्मा शोषी अभिक्रिया, हमने ये क्वेश्चन इलेवन तक कर चुके हैं। अब अब नेक्स्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर उष्मा शोषी अभिक्रिया। उष्मा शोषी अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया जिसमें उष्मा का ऊर्जा उष्मा प्रकाश के रूप में अवशोषण होता है। जिस प्रकार से उष्मा क्षेपी अभिक्रिया दो वर्ड से मिलकर बनी होती है, इसी प्रकार से उष्मा शोषी अभिक्रिया भी दो वर्ड से मिलकर बनी होती है। एक तो उष्मा प्लस शोषी, शोषी मतलब अवशोषण करना। तो जिन अभिक्रियाओं में ऊर्जा का या उष्मा का ऊर्जा उष्मा प्रकाश के रूप में अवशोषण होता है, ऐसी अभिक्रिया को उष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। फिर से देखते हैं एक बार हम, उष्माशोषी अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया जिसमें उष्मा का ऊर्जा उष्मा प्रकाश के रूप में अवशोषण होता है, उष्माशोषी अभिक्रिया कहलाती है। जैसे प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया, six C O two six H two O सौर ऊर्जा को अवशोषित करते हैं और क्या बनता है? ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन। पौधों के अंदर जो प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया होती है वो उष्माशोषी अभिक्रिया का सबसे अच्छा उदाहरण है। इसके अंदर क्या होता है, तो बेटा इस वीडियो में इतना ही करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में से आगे question answer हम करते हैं। Thank you बेटा।